पहले खत्म किया तीन तलाक, अब कश्मीर से धारा 370 भी खत्म। आगे क्या करेंगे Narendra Modi? विरोधी क्या टिक पाएँगे? सब कुछ जानिए ज्योतिष विशारद Poonam Vaish से Live Cities Astro पर। नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, आपके साथ मैं हूं गरिमा भारती और मेरे साथ हैं मशहूर Astrologer Poonam Vaish. आज हम बात करेंगे Narendra Modi के बारे में। Narendra Modi जिन्होंने अपनी पहली पारी सफलतापूर्वक खेली और वह अपने दूसरी पारी यानी 2.0 जो जिसे हम कहते हैं मोदी सरकार अपनी दूसरी पारी की शुरुआत कर चुके हैं। आज तक तो सब कुछ अच्छा रहा, लेकिन आने वाले अगले साल में क्या कहती है मोदी की कुंडली, ये जानेंगे हम Astrologer Poonam Vaish से। जी मैम।
मोदी जी की, हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी की कुंडली तो ऐसे ही बहुत बली है। उनके लग्न में ही मंगल है जो कि स्वग्रही होकर रोचक योग बना रहा है। उनका वृश्चिक लग्न, वृश्चिक लग्न वाले ऐसे भी बहुत स्ट्रांग होते हैं और हमारे प्रधानमंत्री दिखाई देते हैं उतने स्ट्रांग डिसीजन मेकिंग होते हैं। और अभी उनकी कुंडली में चंद्रमा की महादशा चल रही है। चंद्रमा उनकी कुंडली में लग्न में ही स्थित है जो कि नीचभंग राजयोग बनाया हुआ है। तो राजयोग तो उनकी कुंडली में अभी चल ही रहा है। तो अभी कुछ ना कुछ वो, और अभी जो अभी अगर हम अंतर्दशा की बात करें तो साथ में केतु चल रहा है। केतु एकदम अलग ही घटना कुछ करना बताता है, मतलब वो लीक से हट के चलना, कुछ नियम कानून में परिवर्तन करना बताता है। तो अभी उन्होंने इसीलिए इस समय में कई नियम कानून में परिवर्तन करने चाहे हैं और किए भी हैं। और आने वाले समय में भी अभी उनकी कुंडली कोई कमज़ोर नहीं हो रही है। दशम भाव में मंगल का गोचर, फिर एकादश में मंगल का गोचर, अभी उनको कई स, लंबे समय तक, कम से कम इस वर्ष तो वो काफ़ी कुछ नए नियम कानून फेरबदल करेंगे जो कि देश के हित में होंगे। वो देश के हित के लिए काम करेंगे इस वर्ष। क्योंकि अगर हम वर्ष कुंडली की भी बात करते हैं, साधारणतः हम लोग वर्ष कब से जोड़ते हैं? एक जनवरी से लेकर के थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। लेकिन अगर हम अपने हिंदू वर्ष नव संवत्सर वर्ष की बात करते हैं जो कि चैत्र शुक्ल पक्ष प्रतिपदा से प्रारंभ होता है, अगर उस वर्ष की कुंडली भी बनाते हैं तो उसमें हमारे देश का जो लग्नेश है, जो वर्ष कुंडली का लग्नेश है, वो नवम भाव में बैठा है। अर्थात मतलब ये निकलता है कि जो अभी हमारे देश के नेता हैं, जो प्रधानमंत्री हैं, वो हमारे देश के भाग्योदय के लिए काम करेंगे। तो पूरे वर्ष अभी कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएं वो करने वाले हैं जिसमें हमारे देश का विकास तो पूरी तरह से होना है।
लेकिन ऐसा नहीं है कि उनको प्रतिरोध या विरोध नहीं मिलेगा, मिलेगा, क्योंकि अगर हम वर्ष कुंडली की बात कर रहे हैं तो छठे भाव में पाप ग्रह भी हैं, तो वहाँ से उन्हें शत्रुता और विरोध तो मिलेगा, लेकिन वो न्यायप्रिय होंगे, न्याय के लिए वो लड़ाई करेंगे और न्याय के साथ ही करेंगे। तो अभी मुझे जहाँ तक लगता है कि वो आने वाले एक वर्ष तक तो बहुत पावरफुल होकर के डिसीज़न लेंगे। और एक और बात, उनके पास बहुत सारे नेता ऐसे जो अब तक विरोध करते आए थे, लेकिन उनके साथ शामिल होंगे, जो भी दिखाता है। क्योंकि अगर हम वर्ष कुंडली की बात कर रहे हैं तो उसमें एकादश भाव में मंगल है, तो जो उनके विरोधी पार्टी के नेता थे वो भी इनके आज के निर्णय या आगे के जो भी होने वाले निर्णय से सहमत होंगे और इनके साथ शामिल होना चाहेंगे, क्योंकि इनके नीति नियम जो भी हैं वो लोगों के पक्ष में हैं और इसके कारण इनको देश की जनता का भी सहयोग मिलने वाला है। तो कहीं ना कहीं सूर्य और चंद्रमा की युति जो नवम भाव में हो रही है, उससे देश की जनता हमारे प्रधानमंत्री को और प्रधानमंत्री हमारे देश की जनता के लिए काफ़ी मिलजुल कर कार्य करने वाले हैं। तो मुझे लगता है कि आगे एक साल तो काफ़ी अच्छा कुछ करने वाले हैं हमारे प्रधानमंत्री जी।
तो मैम, जैसा कि आपने बताया कि मोदी जी कई अहम निर्णय लेने वाले हैं आने वाले समय में, लोग उनका विरोध भी करेंगे, तो वो आने वाले समय में इन विरोधों से वो किस तरह से निपटेंगे?
जी जी। हालांकि हमारे प्रधानमंत्री की कुंडली इतनी बली है कि वो खुद भी निर्णय लेने में बहुत सक्षम हैं, लेकिन जैसा कि कुंडली में दिखाई दे रहा है कि नवम भाव का स्वामी वर्ष कुंडली, जो हमारी संवत्सर कुंडली जिसे हम लोग कहते हैं, नवम भाव का स्वामी आकर के छठे भाव में बैठा है और स्वराशि होके बैठा है, जो कि गुरु है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई देता है कि न्यायपालिका का रोल बहुत बढ़ने वाला है और बहुत बड़े-बड़े मुद्दों पर न्यायपालिका अपना रोल प्ले करेगी और वो वहाँ से बहुत सही जो निर्णय होकर आएंगे। जो इनके द्वारा लिए गए निर्णय हैं वहाँ कहीं ना कहीं न्यायपालिका से भी उनको सहयोग मिलेगा और उसके कारण उनको सफलता मिलेगी। दूसरी कुछ और बातें ऐसी हैं कि धर्म को लेकर के भी बहुत सारी चीज़ें एक विरोध विरोधाभास सा चल रहा है, उसका भी निर्णय कहीं ना कहीं मोदी जी के साथ ही साथ न्यायपालिका पर ही आधारित होगा। वो सारे निर्णय भी न्यायपालिका के द्वारा ही लिए जाएंगे और इस तरह मोदी जी के निर्णय को भी सहयोग मिलेगा और वो आगे बढ़ेंगे, अपने हर कदम में वो आगे बढ़ेंगे। साथ ही साथ एक और विशेष चीज़ कहना चाहूँगी कि हमारी जो हमारा जो राहु है वो ट्वेल्थ हाउस में भ्रमण कर रहा है इस समय, इस वर्ष में। इसका मतलब है कि कुछ तकनीकी क्षेत्र में विशेष कदम उठाए जाएंगे, कुछ नई तकनीकें बनेंगी, कुछ नई तकनीकों को इम्प्लीमेंट करेंगे, यहाँ पर उनका प्रयोग किया जाएगा, जिसके कारण कि हमारे विदेश में साख बढ़ेगी, विदेशों से हमें सहयोग भी मिलेगा, विदेशों में हमारा एक मतलब बोलते हैं साम्राज्य स्थापित होगा, हमारे लोग विदेश जाएंगे, विदेश वाले लोग हमारे पास आएंगे, खासतौर से पश्चिमी देश, जो कि राहु पश्चिमी देश को रिप्रेजेंट करता है, तो पश्चिमी देशों से भी बहुत सहयोग मिलेगा और पश्चिमी देशों में हमारी साख बढ़ेगी। इसके साथ साथ एक विशेष बात और कहूँगी, चूँकि इस संवत्सर का राजा है शनि, और शनि दो आ, मतलब राज्यों को, खासतौर से कश्मीर को और अफ़गानिस्तान राष्ट्र को प्रतिनिधित्व करता है, तो कहीं ना कहीं कश्मीर से रिलेटेड चीज़ें तो हो रही हैं, लेकिन अभी कुछ ऐसा संभव है कि अफ़गानिस्तान को से भी संबंधित कोई चीज़ें हों जो आगे आ, हमारे प्रधानमंत्री कोई ऐसा कदम उठाएं जो वहाँ पर भी कुछ ऐसे बदलाव आएँ। तो कश्मीर को लेकर के अभी इस संवत्सर में भी बहुत सारे बदलाव आने जा रहे हैं जो कि हमारे प्रधानमंत्री लेंगे, कदम उठाएंगे और वो निर्णय भी लेंगे। हालांकि उनका विरोध होगा जिस जिससे उनको बचना है और जिसके कारण उनको अपने आप को भी सुरक्षित रखने के लिए भी एक कदम उठाना है। हमारे देश के शीर्षस्थ नेता हैं, चाहे वो कश्मीर के हों, चाहे वो हमारे देश के केंद्र में हों, सभी नेताओं की सुरक्षा भी बहुत ज़रूरी होगी इस समय में, क्योंकि अष्टम भाव बहुत पीड़ित हो रहा है, तो उस चीज़ों को भी ध्यान में रखना होगा हमारे देश के प्रधानमंत्री को।
जैसा कि पूनम जी ने प्रधानमंत्री Narendra Modi की पूरी कुंडली को हमारे सामने रखा कि आने वाले एक साल में क्या कुछ उनके साथ होने वाला है, विरोधी जो हैं उनके दल में शामिल होने वाले हैं, लोगों का विरोधाभास सहते हुए भी वो न्याय संगत कार्य करेंगे जो कि देश के हित में होगा और आने वाले समय में दूसरे देशों में भी हमारी साख वो मजबूत बनाएंगे। आप हमें देख रहे हैं Live Cities पर। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज पूनम जी से है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर उनसे संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।